हेलो एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल और कमाल के टिप्स एंड ट्रिक्स जो कि आपको काफ़ी हेल्प करेंगे आपके कामों को बहुत ही ईजिली से करने के लिए। बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल kitchen hacks लेकर आई हूँ, तो आज की वीडियो को आप ज़रा भी स्किप मत कीजिएगा क्योंकि कोई भी टिप आपके लिए यूज़फुल हो सकता है। तो चलिए फिर आज की न्यू टिप्स एंड ट्रिक्स शुरू करते हैं बिना किसी देर। मेरी सबसे पहली टिप इस तरह से बादाम को लेकर है, जिसका यूज़ हम खाने के लिए करते हैं, लेकिन आज मैं आपको इसका एक न्यू यूनिक सा यूज़ बताने वाली हूँ जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है, आपके ये बहुत ही काम आएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि गैस ऑन कर लेना है और बादाम को इस तरह से जला लेना है। तो यहाँ पर आप चिमटे से भी पकड़ सकते हैं बादाम को, उसके बाद में आप इसे जला लीजिए ताकि ये आपके हाथ में बिल्कुल भी जलन ना पड़े। उसके बाद में आपको क्या करना है कि इस तरह से ना बादाम को उतना जलाना है जब तक ये आगे से बिल्कुल ब्लैक ना हो जाए। तो अभी ये हमारा होममेड काजल बनकर तैयार हो चुका है। जैसे बच्चों की आंखों में डालने के लिए बहुत ही बढ़िया काजल है, जिनकी आंखों की रोशनी कमज़ोर हो चुकी है तो वो भी इस तरह से अगर बादाम का को जलाकर ना थोड़ा सा ठंडा हो जाए उसके बाद में इसको आप अपनी आंखों में डालेंगे ना तो इससे आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। तो ये इसमें कोई भी केमिकल वगैरह मिक्स नहीं हुआ होता है। तो ये हमारा बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होममेड काजल बनकर तैयार हो चुका है। तो चलते हैं नेक्स्ट टिप की ओर। अगला जो मेरा टिप है ना वो इस तरह से है कि जब भी हम सैंडल वगैरह इस तरह से पहनते हैं तो कुछ सैंडल क्या होती हैं कि हमारे पैरों में लगती रहती हैं, जिसकी वजह से हमारे पैरों में रेडनेस हो जाती है। तो इसके लिए यूज़फुल टिप बता रही हूँ, जो भी सैंडल वगैरह आपके पैरों में चुभती है ना तो आप क्या कीजिए, उसके ये जो नीचे वाले पार्ट होता है ना इस पर आपको ऑयल ज़रूर लगाना चाहिए। तो इस तरह से जो चप्पल आपके सैंडल वगैरह आपके पैरों में चुभती है उस पर आप चार पाँच दिन लगातार जो है इस पर ऑयलिंग कीजिए, इसके इसका जो हार्ड पार्ट है वो सॉफ्ट हो जाएगा। और इसके बाद में अगर आप अपनी सैंडल वगैरह को पहनेंगे ना तो हैंडल वगैरह आपकी आपके पैरों में बिल्कुल भी नहीं चुभेगी और आपका पैर जो है बिल्कुल भी रेड नहीं होगा। तो इसी तरह से आपको ऑयलिंग ज़रूर करनी है, छः सात दिन आपको लगातार अपनी सैंडल पे ऑयलिंग करनी है। तो इस तरह से आप इजीली अपनी सैंडल को पहन सकते हैं। तो आई होप कि ये भी टिप आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। तो चलते हैं हमारी नेक्स्ट यूज़फुल टिप की ओर। मेरी अगली टिप जो है वो हल्दी के डिब्बे को लेकर है। क्या होता है ना कि जब भी हम हल्दी के डिब्बे में से अपनी हल्दी निकालते हैं तो हमारे हाथ जो है वो पीले हो जाते हैं, क्योंकि चम्मच से ही निकालते हैं लेकिन चम्मच को पकड़ते टाइम ना हमारे हाथ पीले हो जाते हैं, चम्मच जो है वो नीचे गिर जाता है। तो इसके लिए ना मैं आपके लिए यूज़फुल टिप लेकर आई हूँ, आप किस तरह से अपने चम्मच को हल्दी के डिब्बे में रखें ताकि आपके हाथ जो है बिल्कुल भी पीले ना हो। इसके लिए आपको क्या करना है, किस तरह से एक रबड़ ले लेनी है और रबड़ को आपको चम्मच पर इस तरह से चढ़ा देना है। उसके बाद में ना जब भी आप चम्मच अपने डिब्बे में रखें तो थोड़ी सी रबड़ को ना बाहर ऊपर की तरफ ना निकालें, उसके बाद में हल्दी के डिब्बे का ढक्कन लगाएं। इससे आपका चम्मच जो है बिल्कुल भी नीचे नहीं गिरेगा, ऊपर ही रहेगा। और उसके बाद में जब भी आपको यूज़ करना हो हल्दी को तो आप पहले बाहर से जो रबड़ हमने थोड़ी सी निकाली है ना इसको पकड़ लीजिए, उसके बाद में आप ढक्कन को हटाएंगे ना तो आपका चम्मच जो है बिल्कुल भी नीचे नहीं गिरेगा और आपके हाथ जो है बिल्कुल भी पीले नहीं होंगे। इस तरह से आप इसको हल्दी को ईजिली यूज़ कर सकते हैं।
अगला जो मेरा टिप है वो इस तरह से जर्सी वगैरह को लेकर है। विंटर्स में जैसे जर्सी वगैरह पहनकर जब हम किचन में काम करते हैं तो हम जर्सी को सिंपली इस तरह से ऊपर की तरफ फोल्ड कर लेते हैं, लेकिन क्या होता है ना कि फिर दोबारा से जर्सी हमारी ना नीचे की तरफ आ जाती है। तो इसके लिए यूज़फुल टिप बताने जा रही हूँ ताकि एक ही बार में आप जर्सी को सेट करें और जर्सी आपकी बाद में नीचे ना आए। आप एक रबड़ ले लीजिए और इस तरह से रबड़ आप चढ़ा लीजिए पहले जर्सी पर, और उसके बाद में जितनी भी बाजू आपको ऊपर की तरफ करनी है उतनी ही आप रबड़ चढ़ा लीजिए। उसके बाद में आप अपनी बाजू को ऊपर करेंगे ना तो आप जितना भी काम करें आपकी जो बाजू है स्वेटर की वो बिल्कुल भी नीचे खिसक कर नहीं आएगी। तो इस टिप को भी आप बहुत ही ज़्यादा ईजिली ट्राई कर सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल करेगी आपको काम करने के लिए। अगला जो मेरा टिप है वो कॉफ़ी को लेकर है। कॉफ़ी जब भी हम लाते हैं ना तो कुछ टाइम के बाद में अगर कॉफ़ी में सीलन आ जाती है तो आप इस टिप को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि कॉफ़ी में अगर सीलन आ जाती है तो उतना ज़्यादा टेस्ट कॉफ़ी का बढ़िया नहीं रह जाता है, झाग अच्छे से नहीं बन पाती है। तो इसके लिए आप थोड़े से ना इस तरह से चीनी के दाने ले लीजिए, थोड़ी सी चीनी ना आप इस कॉफ़ी के डिब्बे में ना डाल कर रखिए, इससे जो भी मॉइस्चर वगैरह होगा वो चीनी सोख कर लेगी और बिल्कुल भी जो कॉफ़ी में है आपके मॉइस्चर नहीं आएगा, आपकी कॉफ़ी जो है बिल्कुल एकदम क्रंची रहेगी। तो नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। अगला जो मेरा टिप है वो इस तरह से कुकर को लेकर है। क्या होता है ना, कुकर में कभी-कभी सीटी आना बंद हो जाती है तो हम इसे ख़राब समझ लेते हैं कि ख़राब हो चुका है, वेस्ट हो चुका है। तो आज मैं आपको एक यूज़फुल टिप बताने जा रही हूँ। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि इसके ढक्कन को हमें निकाल लेना है। उसके बाद में ना इसकी जो ये सीटी है इसको भी हम हटा देते हैं। फिर आपको क्या करना है कि इस तरह से ना एक आपको ले लेना है सेफ्टी पिन, और सेफ्टी पिन की मदद से आपको ना इस होल में सेफ्टी पिन को डालना है। जैसे कभी-कभी ना चावल वगैरह बनाती हैं तो कोई ना कोई चावल का दाना या फिर इसमें ना जम जाता है, उसकी वजह से हमारे कुकर के जो ढक्कन जहाँ से सीटी आती है ना ये होल जो ना बंद हो जाते हैं, गंदगी वगैरह भी इनमें फंस जाती है। जब हम चीज़ें इसमें कोई भी रेसिपी हम अपनी बनाते हैं तो उसमें ना दाल हो गई ये ना फंस जाती है, जिसकी वजह से सीटी आना बंद हो जाती है। तो इन सारे होल्स को हमें ज़रूर इस तरह से सेफ्टी पिन से खोलना चाहिए। तो ये जो साइड्स के होल होते हैं ना अंदर की साइड में, इनको भी हमें सेफ्टी पिन से इस तरह से खोलना चाहिए ताकि ये बिल्कुल ओपन हो जाए और ईज़िली हमारे ढक्कन की सीटी आना शुरू हो जाए। और इस तरह से हम अपने कुकर को जो है ईज़िली क्लीन कर सकते हैं ताकि बिल्कुल भी इसमें गंदगी ना रह जाए। उसके बाद में आप अपने कुकर का ढक्कन चलाएंगे ना तो आपका कुकर का ढक्कन जो है ईज़िली सेट हो जाएगा। तो आप इस टिप को ज़रूर ट्राई कीजिए अगर आपके कुकर के ढक्कन में सीटी आना बंद हो गई है। अगला जो मेरा टिप है ना वो इस तरह से आलू के पराठे को लेकर है। जब भी हम आलू के पराठे बनाते हैं ना तो आलू के पराठे ना थोड़े से हैवी होते हैं, तो इसके लिए ना आप क्या कीजिए, जब भी आलू के पराठे बनाएं तो स्टफिंग में ना आप इस तरह से अजवाइन ज़रूर डालिए, क्योंकि इससे ना दर्द वगैरह नहीं होता है पेट में। अगर गैस वगैरह बन जाती है ना तो वो भी गैस जो अजवाइन है वो भी कट कर देती है। तो इस तरह से ना आप अजवाइन जो है आप पराठों में ज़रूर डालिएगा।
अगला जो मेरा टिप है वो इस तरह से ना, इस तरह के गर्म पानी के थर्मस को लेकर है। क्या होता है ना कि विंटर्स में जैसे अब सर्दी आ चुकी है तो हम इसमें दूध वगैरह या फिर चाय वगैरह डाल देते हैं ताकि वो गर्म रहे। इसके लिए यूज़फुल टिप बताने जा रही हूँ, क्योंकि दूध या फिर चाय ना नीचे तले में जम जाता है। तो इसको क्लीन करने के लिए आप इसमें ना रोज़ रोज़ तो नहीं, लेकिन चार पाँच दिन के बाद में थोड़े से चावल के दाने आप इसमें डाल दीजिए। उसके बाद में इसमें डालिए आप इस तरह से कोई भी लिक्विड सोप। तो यहाँ पर मैंने ना डिश सोप डाल दिया है और फिर इसमें ना आप हल्का सा ना गुनगुना पानी डाल दीजिए। हल्का सा गुनगुना पानी डालकर ना इसका ढक्कन लगाकर आप इसको ना अच्छी तरह से शेक कर लीजिए। चावल जो हमने डाले हैं ना वो एज अ स्क्रबर का काम करेंगे नीचे से जमे हुए दूध या फिर चाय वगैरह को हटाने के लिए, क्योंकि अगर हम इसको ना टाइम टू टाइम क्लीन नहीं करते हैं तो इस ये जो दाग होते हैं ना नीचे की तरफ ये ज़्यादा गाढ़े हो जाती हैं, बाद में इसको क्लीन करना बहुत ही ज़्यादा टफ होता है। तो आप चार पाँच दिन के बाद में ना आप इसको इस तरह से चावल के दाने डालकर ज़रूर क्लीन कीजिएगा, क्योंकि हाथ हमारा इसके अंदर नहीं जा पाता है तो चावल एज अ स्क्रबर का काम कर कर बहुत ही अच्छे से बोतल को क्लीन कर देंगे। तो आपको इस टिप को भी ज़रूर ट्राई करना है। तो आई होप कि ये भी टिप आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। तो आज की टिप्स आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा, और कौन सी टिप आपको पसंद आई कमेंट कर कर बताएं। लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और आप मेरी वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरी टिप्स पसंद आती हैं तो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा, और आप अगली वीडियो किस useful tips से देखना चाहते हैं ये भी हमें कमेंट कर कर बताएँ, क्योंकि मैं आपके साथ डेली रोज़ रोज़ यूनिक से tips and tricks शेयर करती रहती हूँ। आप लोग वीडियो देख लेते हैं लेकिन वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो कमेंट कर कर ज़रूर बताया कीजिएगा। तो चलिए गाइज़ मिलते हैं इसी तरह की न्यू useful tips के साथ। बाय बाय गाइज़, मिलते हैं new useful kitchen tips and tricks के साथ।